नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका फिर से स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Government schemes in news वाला सीरीज चल रहा था, पार्ट टू वीडियो है ये। पार्ट वन में हमने छः गवर्नमेंट स्कीम्स के बारे में डिस्कस किए थे। आज और भी इंपॉर्टेंट स्कीम्स के बारे में डिस्कशन होगा। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। चैनल को अब तक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के थ्रू। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों। सबसे पहले किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम, ये तो आपने सुना ही होगा। देखिए ये थोड़ा सा पुराना स्कीम है पर काम का स्कीम है। नाइनटीन नाइंटी एट में इंट्रोड्यूस किया गया था for providing adequate and timely credit support. देखिए दोस्तों, सिंपल सी बात है, आपको पता है एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ के लिए पैसों की ज़रूरत है। फार्मर्स को एग्रीकल्चरल इनपुट्स खरीदने के लिए पैसे चाहिए, जैसे सीड्स है, फर्टिलाइजर्स है, पेस्टिसाइड्स है, वो सब। इसके लिए वो लोन के लिए बैंकों में जाते हैं। पहले क्या होता था, बैंक थोड़ा हेसिटेट करते थे इनको लोन देने में और ये बोलता था आप वो डॉक्यूमेंट लेके आ जाओ, ये डॉक्यूमेंट लेके आ जाओ, इस तरह। तो ये सब प्रोसीजर से फार्मर्स परेशान थे। तो इन सब प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन लेके आया नाइनटीन नाइंटी एट में गवर्नमेंट किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम लेके आया। ये बेसिकली एक वन स्टॉप सोल्यूशन है। एक बार ये किसान क्रेडिट कार्ड मिल गया ना, उनको लो इंटरेस्ट में बैंकों से लोन मिल जाएगा। एंड जितनी भी क्राइटेरियाज है ना लोन मिलने के लिए, ये सारे कवर्ड। एक बार किसान क्रेडिट कार्ड मिल गया तो समझो ये एलिजिबल है लोन्स के लिए। और जो लोन्स मिल जाएगा ना, ये कम इंटरेस्ट में होगा। ऑन एन एवरेज फोर परसेंट interest में या उससे नीचे इंटरेस्ट में फार्मर्स को लोन मिलता है किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम के अंदर। अब देखिए, banking system under a single window with flexible and simplified procedure. जितने भी प्रोसीजर्स पहले था वो सब सिंप्लीफाई करके एकदम ईजी कर लिया किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम के अंदर। ठीक है, आप देखिए scheme was further extended for the investment credit requirement of farmers. अब ये क्या है दोस्तों, देखिए एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज में इन्वेस्टमेंट्स की भी जरूरत है। कुछ फार्मर्स जो है पंप खरीद लेते हैं, वाटर पंप खरीद लेते हैं, कुछ फार्मर्स ट्रैक्टर खरीदते हैं, ट्रिलर खरीदते हैं, या कोई शेड बनाता है। ये सब इन्वेस्टमेंट है, सालों के लिए इन्वेस्ट किया जाता है। तो पहले ये इन्वेस्ट क्रेडिट रिक्वायरमेंट कवर नहीं था, पर दो हज़ार चार में investment credit requirement of farmers भी कवर कर लिया गया किसान क्रेडिट कार्ड में। तो अभी के लिए इन्वेस्टमेंट क्रेडिट क्रेडिट रिक्वायरमेंट भी कवर्ड है, ये आप ध्यान दीजिएगा। And allied and non farm activities भी कवर्ड है। देखिए ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे आपसे स्टेटमेंट्स में पूछ सकता है कि किसान credit card scheme non farm activities के लिए कवर्ड है या नहीं। देखिए कोई भी फार्मर अगर कोई नॉन फार्म एक्टिविटीज भी करना चाहते हो, नॉन फार्म एक्टिविटीज मतलब एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज को छोड़ के दूसरे कोई एक्टिविटी, जैसे कोई एमएसएमई, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री बनाया, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, हॉट ये हैंडीक्राफ्ट जो भी है, वो सब के लिए भी किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम के अंदर लोन्स मिल जाएगा, ये बोल रहा है, राइट। अब केसीसी क्या क्या कवर करता है? Post harvest expenses. Post harvest मतलब हार्वेस्टिंग के बाद जो खर्चा होता है वो भी कवर्ड है, मतलब हार्वेस्टिंग के बाद भी ये लोन अवेल कर सकता है पोस्ट हार्वेस्ट एक्सपेंस करके, ये बोला जा रहा है। Produce marketing loan, consumption requirements of farmer household. देखिए एक एक हाउस होल्ड का रिक्वायरमेंट्स भी होगा, ये भी बोल के लोन ले सकता है, मतलब फंड्स ले सकता है। Working capital for maintenance of farm assets, हमारे पास एक फार्मर के पास जितने एसेट्स हैं, इक्विपमेंट्स हैं, इनकी मेंटेनेंस के लिए जो वर्किंग कैपिटल चाहिए उसके लिए भी अवेल कर सकता है। एंड ऐसे इन्वेस्टमेंट क्रेडिट रिक्वायरमेंट, ये तो मैंने आपको बता दिया ये क्या है।
अब ये इंप्लीमेंट कौन करेगा? सारे बैंक्स में चले जाइए, आपको किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम अवेल कर सकते हो। अगर एक फार्मर के पास किसान क्रेडिट कार्ड है तो वो सारे बैंक्स, जैसे शेड्यूल कमर्शियल बैंक्स हो गया, रीजनल रूरल बैंक्स हो गया, स्मॉल फाइनेंस बैंक्स हो गया, कोऑपरेटिव बैंक्स हो गया, ये सारे में चले जाइए, आपको इस स्कीम के अंदर लोन्स कम इंटरेस्ट में मिल जाएगा। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखिए, कौन-कौन ये किसान क्रेडिट कार्ड लोन स्कीम के लिए एलिजिबल है। Individual farmer who is an owner cultivator, individual farmer जितने भी है जो ओनर भी है कल्टीवेटर भी है। दूसरा, people who belongs to a group and are joint borrowers. देखिए जो एक ग्रुप में मिलकर काम करते हैं ना, छोटे छोटे ग्रुप्स बना के, फार्मर्स ग्रुप्स बना के, वो भी एलिजिबल है। मतलब इंडिविजुअली नहीं, एक ग्रुप के लिए भी लोन्स मिल जाएगा। शेयर क्रॉपर्स, टेनेंट फार्मर्स और an oral lessee are eligible for KCC. ये सब क्या है मैंने आपको बहुत बार बताया है और एक बार ब्रीफली बता देता हूँ। शेयर क्रॉपर्स मतलब दोस्तों, एक बंदा, उनके पास लैंड नहीं होगा, वो दूसरे किसी के लैंड में कल्टीवेशन करते हैं, फार्मिंग करते हैं, और उनको पैसे तो देना पड़ेगा, रेंट तो देना पड़ेगा। रेंट नहीं देंगे, वो जो हार्वेस्टिंग होगा ना क्रॉप का, उसका एक पार्ट देंगे, एक शेयर देंगे, इसको बोलते हैं शेयर क्रॉपर्स। टेनेंट मतलब वही, ये तो आपको पता ही होगा, जो रेंट देता है, थोड़े से पैसे दे देते हैं एक, एक दूसरे का लैंड होल्डिंग यूज करने में। ओरल लेसी भी वही है दोस्तों, दूसरे का लैंड होल्डिंग यूज करने वाला है, जो उस जगह से कोई और माइग्रेट करके कहीं और गया होगा, उसका लैंड उधर पड़ा होगा, उधर वो कल्टीवेशन करेगा और उनको रेंट वगैरह पे करना पड़ेगा। तो ये है ओरल लेसी। तो ये सब कवर्ड है, ये बता रहा हूं मैं, ठीक है। फिर देखिए self help groups, joint liability groups of share croppers, मतलब ये share croppers, farmers, tenant farmers मिलके अगर कोई इस तरह की ग्रुप्स बनाएगा, ऐसे ग्रुप भी वो लोन अवेल कर सकता है। And farmers involve in the production of crop और अलाइड एक्टिविटीज सच एज, देखिए केवल एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज में ये नहीं कि ओनली फार्मिंग है, इसमें कई सारा है, एनिमल हस्बेंड्री भी है, नॉन फार्म एक्टिविटीज भी है, सच एज फिशरमैन वगैरह, फिशरमैन भी इसमें इंक्लूडेड है, ध्यान दीजिएगा। ऐसा नहीं ओनली जो राइस, पैडी, वीट ये सब कल्टीवेट करने वालों को या ये लैंड होल्डिंग्स को पैसे मिल जाएगा, ऐसा नहीं, फिशरमैन को भी मिलेगा, पोल्ट्री फार्म को मिलेगा, एनिमल फार्म्स जो होता है ना, एनिमल हस्बेंड्री, पोल्ट्री फार्म हो गया, फिशरमैन हो गया, मरीन एक्वाकल्चर, एक्वाकल्चर हो गया, ये सारों को एक, ये सारों को मिल जाएगा क्या, किसान क्रेडिट कार्ड लोन स्कीम, ये आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अगला है दोस्तों strengthening teaching learning and results for states project. ये है स्टार्स प्रोजेक्ट दोस्तों। देखिए स्टार्स मतलब फुल फॉर्म तो मैंने आपको बता दिया, नाम से आपको पता चल गया होगा इसका काम क्या होगा। स्ट्रेंथनिंग टीचिंग लर्निंग, टीचर्स का भी कैपेबिलिटी एंड स्किल्स को इंप्रूव करना है, स्टूडेंट्स का भी जो लर्निंग स्किल्स है इसको इंप्रूव करना है। ये बेसिकली एक एग्रीमेंट साइन हुआ था government of India and World Bank के बीच में। तो आप ये ध्यान दीजिएगा, ये जो स्टार्स प्रोजेक्ट के लिए फंडिंग कौन करेगा, वर्ल्ड बैंक करेगा। It is a centrally sponsored scheme, मतलब स्कीम है सेंटर का, इंप्लीमेंट करना है स्टेट्स को, राइट। आप देखिए agreement has been signed with the aim of improving the quality and governance of school education. देखिए पब्लिक एजुकेशन की बात कर रहा हूं, प्राइवेट एजुकेशन नहीं, जो गवर्नमेंट स्कूल से उधर की एजुकेशन क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए छह स्टेट्स में ये इंप्लीमेंट किया जाएगा। कौन कौन सा देखिए, केरला, महाराष्ट्र, हिमाचल, राजस्थान, मध्य प्रदेश एंड ओडिशा।
राजस्थान दो बार हो गया। अब ये कितने लोगों को हेल्प करेगा? 250 मिलियन स्टूडेंट्स को in the age group of 6 to 17 coming from 1.5 million schools. तो बेसिकली छह स्टेट्स में इतने स्कूल्स कवर्ड है। Apart from students, project will also benefit 10 million teachers. ठीक है, तो इतना बड़ा सा एक प्रोजेक्ट है, करीब 4000 करोड़ तक इसके लिए फंडिंग है, if I am not wrong. अब एम क्या है? Education for all. And STARS project carry forward the vision of national education policy 2020। देखिए हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के बारे में आपको पता होगा, ये हमने दो तीन वीडियो भी बनाया था इसके बारे में। अब ये stars project national education policy में जितने भी विजन्स हैं, जितने भी प्रोविजंस हैं, उसको भी फुलफिल करने में काम आएगा, ये बता रहा है। ठीक है, अगला है prime minister's research fellowship scheme. नाम से आपको पता चल गया होगा क्या है, एक रिसर्च फेलोशिप है। अगर कोई पोस्ट ग्रेजुएशन वाला स्टूडेंट्स जो है, जो पीएचडी के बाद, सॉरी पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद पीएचडी के लिए जाते हैं ना, डॉक्टरेट लेने के लिए, तो इनके लिए हेल्प करेगा। ये बेसिकली बजट 2018-19 में अनाउंस किया गया था। इंस्टीट्यूट्स कौन कौन सा है जो पीएमआरएफ ऑफर करता है? सारे आईआईटीज जो है, जितने भी आईआईएसईआर से, मतलब जो एजुकेशनल रिसर्चर्स वाला इंस्टीट्यूट है, Indian Institute of Science Bangalore, ये सारे एग्जाम्पल्स हैं। और भी कई सारे इंस्टीट्यूट्स हैं जो पीएमआरएफ स्कीम ऑफर करते हैं। देखिए, to attract the talent pool of the country to doctoral programs of Indian Institute of Technology, Indian Institute of Science. देखिए जो बड़े बड़े कोवेटेड इंस्टीट्यूट्स हैं ना हमारे देश में, जैसे आईआईटी हो गया, आईआईएससी हो गया, ये सब डॉक्टरेट प्रोग्राम्स या डॉक्टरल प्रोग्राम्स जिसको बोलते हैं, ये ऑफर करते हैं। तो इसके लिए पर जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है वो थोड़ा सा टफ रहता है, पैसों की भी जरूरत होता है। अब प्राइम मिनिस्टर रिसर्च फेलोशिप क्या करेगा, इस स्कीम के अंदर कुछ स्टूडेंट्स को सेलेक्ट करेगा जिनको डॉक्टरेट लेने में मदद करेगा। इसमें फिनेंशियल हेल्प भी है, स्टाइपेंड वगैरह मिलता है मंथली, मुझे लगता है कभी करीब सेवेंटी थाउजेंड वगैरह स्टाइपेंड भी मिलता है ये पढ़ाई के टाइम पर। अब सिलेक्शन जो है दोस्तों थोड़ा सा रिगरस सिलेक्शन प्रोसेस है, मतलब पूरी अकेडमिक क्वालिफिकेशंस चेक किया जाएगा, जिसके पास मेरिट है उन्हीं को मिल जाएगा। देखिए डायरेक्ट एंट्री के लिए applicants are judged on metrics including research exposure कितना है, उन्होंने पब्लिकेशंस कितने किए हैं, performance in international academic competitions, grades क्या है, रिकमेंडेशन लेटर्स, रिकमेंडेशन लेटर्स मतलब जितने भी उनके जो प्रोफेसर्स वगैरह होगा, अगर किसी ने अच्छी तरह रिकमेंड किया तो सारी चीज़ें देखा जाएगा डायरेक्ट एंट्री के लिए। और एक होता है लैटरल एंट्री। लैटरल एंट्री मतलब आप ऑलरेडी कुछ कर रहे हो, आप लैटरली एंट्री कर रहे हो, साइड से आप एंट्री कर रहे हो। जैसे सिविल सर्विसेज में लैटरल एंट्री मतलब क्या है, ऑलरेडी जो कॉर्पोरेट सेक्टर में काम किया वाला जो एक्सपर्ट्स है उनको सीधा सीधा टॉप पोजीशंस में गुजारा है। तो ऐसे ही लैटरल एंट्री मतलब ये डायरेक्ट नहीं होगा, कहीं और जगह में ऑलरेडी कोर्स कर रहा होगा, इनको लैटरल एंट्री करवाएगा। इसके लिए भी देखिए स्ट्रॉन्ग रिसर्च प्रपोजल चाहिए, पब्लिकेशंस रिकॉर्ड चाहिए, मतलब इनके नाम पर अच्छे अच्छे पब्लिकेशंस चाहिए, ग्रेड्स चाहिए, ठीक है। Due weightage will also be given to publication in reputed journals, conferences. अगर आपने कोई रेप्यूटेड जर्नल्स में या कॉन्फ्रेंसेस अटेंड की हो, रेप्यूटेड जर्नल्स में अपना कोई रिपोर्ट पब्लिश की हो, तो ये सब देखा जाएगा, तब आपको लैटरल एंट्री मिल जाएगा। डायरेक्ट एंट्री के लिए मैंने आपको बता दिया। मेरा कहने का मतलब है दोस्तों, आप इतना ही समझ लीजिए, prime minister's research fellowship scheme मतलब जो डॉक्टरेट लेना चाहता है, पीएचडी करना चाहता है पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद, उनके लिए गवर्नमेंट की तरफ से फेलोशिप मिलेगा, एक टाइप का स्कॉलरशिप मिलेगा। यह है पीएमआरएफ स्कीम। अगला है विद्यादान। ये तो सिंपल है दोस्तों, बेसिकली एक डिजिटल प्रोग्राम है to enable contributions to improve teaching and learning. जितने भी एजुकेटर्स हैं ना, वो एक प्लेटफॉर्म में आके एजुकेशन प्रोवाइड कर सकता है। आपने दीक्षा सुना है ना गवर्नमेंट का, ये दीक्षा, दीक्षा के अंदर ही आएगा ये भी, ये विद्यादान जो है विद्यादान करेगा। It encourages the sharing of high quality, curated, relevant and curriculum linked digital content. इसमें कुछ भी हो सकता है, जैसे हम वीडियोस बनाते हैं, एक्सप्लेनेशन वीडियोस हो गया, प्रेजेंटेशंस हो गया, क्विजेस हो गया, ये सारे ये विद्यादान प्लेटफॉर्म के अंदर डालेगा बच्चों के लिए। ऑब्वियसली ये कोविड नाइन्टीन टाइम पे ऑनलाइन एजुकेशन इतना, इतना हाइप मिल गया ऑनलाइन एजुकेशन को, आजकल मैक्सिमम लोग जो है ऑनलाइन एजुकेशन ही ऑप्ट कर रहे हैं, तो गवर्नमेंट की तरफ से एक फ्री कंटेंट है बेसिकली। वर्किंग देखिए, Vidyadaan has a content contribution tool that provides a structured interface for the contributors to register and contribute different types of content. कोई भी जो क्वालिफाइड एजुकेटर्स है वो अपने अपने कंटेंट डाल सकते हैं इस प्लेटफॉर्म में, जैसे एक्सप्लेनेशन वीडियोस हो गया, प्रेजेंटेशंस हो गया, कॉम्पिटेंसी बेस्ड आइटम्स हो गया, क्विजेस हो गया, ठीक है, from grade 1 to grade 12, तो 1 से 12 कक्षा, कक्षा तक का जितने स्टूडेंट्स हैं उनके लिए हेल्पफुल है। अब इसका विद्यादान 2.0 आया था। This has been relaunched due to the increase in requirement of e-learning content. ठीक है, कोविड नाइन्टीन के टाइम पे ई लर्निंग कंटेंट का रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, तो ये विद्यादान को छोड़ के और भी कई सारे ये मेजर्स लेके आया था, कई सारे स्कीम्स लेके आया था गवर्नमेंट ये डिजिटल कंटेंट्स को प्रमोट करने के लिए, ठीक है। अगला है दोस्तों आयुष्मान भारत, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। ये क्या है दोस्तों? बेसिकली एक मेजर नेशनल हेल्थ रिफॉर्म है। एक्सेस टू हॉस्पिटल केयर, गरीब लोगों को, वल्नरेबल सेक्शन ऑफ सोसाइटी को हॉस्पिटल केयर एक्सेस करने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से एक हेल्पिंग हैंड है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। ये दुनिया का सबसे बड़ा हेल्थ केयर स्कीम है। देखिए इसकी फीचर्स बताने से ये क्या है आपको समझ में आएगा। World's largest health insurance assurance scheme is centrally sponsored and is jointly funded by central government and states. देखिए मैंने आपको बोला था ना, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम मतलब सेंट्रल का स्कीम है, पर फंडिंग जो है सेंटर एंड स्टेट्स को एक साथ करना है, right. It provides cover of 5 lakhs per family per year. एक एक फैमिली को 5 लाख तक मिल जाएगा। गरीब लोगों की बात कर रहा हूं, सबके लिए नहीं, ठीक है। For secondary and tertiary care hospitalisation across public and private empanel hospitals in India. कुछ प्राइवेट हॉस्पिटल्स को भी एम्पैनल किया है, मतलब एक लिस्ट है, उस लिस्ट में जितने प्राइवेट हॉस्पिटल्स का नाम है ना, उधर जाके आप हेल्थ केयर एक्सेस कर सकते हो। आपको, आपको कोई प्रॉब्लम हो गया तो उधर जाके आप एडमिट हो सकते हो, 5 लाख तक पर फैमिली आपको मिल जाएगा। बेसिकली एक हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है, आप यही समझ लो। कवरेज देखिए, 10.74 crore poor and vulnerable entitled families, approximately 50 crore beneficiaries. ठीक है, इतने फैमिलीज है और इतने बेनिफिशरीज है, इतने 10.74 करोड़ फैमिलीज में 50 करोड़ करीब बेनिफिशरीज है, ये बता रहा है। ये cashless access to health care services है for the beneficiary at the point of service. Cashless मतलब हमें पहले पैसा दे दो फिर रीइंबर्समेंट करो, ऐसा कुछ नहीं है, कैशलेस है, कुछ पैसे देने की जरूरत नहीं है 5 लाख तक। इसकी एलिजिबिलिटी देखिए दोस्तों, this is very important. No restrictions on family size, age और जेंडर। फैमिली का साइज बड़ा है छोटा है कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपकी फैमिली पुअर फैमिली है, पुअर की कैटेगरी भी ऐसा नहीं सारे फैमिली पुअर है, पुअर फैमिली अगर बिलो पॉवर्टी लाइन वाली जो फैमिली है उनके लिए एलिजिबल है। All pre existing conditions are covered from day one. All pre existing conditions मतलब एक बार एडमिट होने से पहले भी कई सारे प्रॉब्लम्स होगा ना, हॉस्पिटल ये नहीं बोल सकता ये जो प्रॉब्लम है आपको पहले से था ये हम कवर नहीं करेंगे, इसके लिए आपको अलग पैसा देना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं। ऑल प्री एग्जिस्टिंग कंडीशंस भी कवर्ड है। Covers up to 3 days of pre hospitalisation and 15 days post hospitalisation expenses. देखिए हॉस्पिटलाइज होने से पहले 3 दिन जो खर्च आया वो भी कवर्ड है। हॉस्पिटलाइजेशन डिस्चार्ज होने के बाद, बेसिकली हॉस्पिटलाइजेशन नहीं, हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के बाद 15 दिन तक का जो एक्सपेंसेस है, जैसे कुछ टेस्ट के लिए जाना है, डायग्नोसिस के लिए जाना है, मेडिसिन लेना है, ये भी इसमें कवर्ड है। ठीक है। Benefits of the scheme are portable across the country, पूरे कंट्री में अवेलेबल है। Services include 1393 procedures covering all the cost related to treatment, including but not limited to drugs, supplies, diagnostic services, physician fees, room charges, surgeon charges, operation theatre, intensive care unit charges. मतलब देखिए हॉस्पिटल अलग-अलग नाम पे जो चार्ज करते हैं ना वो सारे कवर्ड है, ये बताया जा रहा है। Public hospitals are reimbursed for health care services at par with private hospitals. इसका मतलब है पब्लिक हॉस्पिटल्स को भी उतने पैसे रीइंबर्स किया जाएगा गवर्नमेंट की तरफ से जितना प्राइवेट हॉस्पिटल्स को दे रहा है। मेरा कहने का मतलब देखिए दोस्तों, अगर प्राइवेट हॉस्पिटल कोई हेल्थ केयर सर्विसेज स्पेशली कोई पेशेंट को दे रहा है तो उसके लिए पैसे चाहिए, तो ये पैसे कौन प्रोवाइड करेगा? गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगा। ऐसा नहीं पब्लिक हॉस्पिटल्स भी कोई health service, health care services provide कर रहे हैं, इसके लिए पैसे नहीं मिलेगा गवर्नमेंट से, गवर्नमेंट से उनको भी मिल जाएगा। इसमें कोई पब्लिक प्राइवेट हॉस्पिटल का डिफरेंशिएशन नहीं है, यह बताया जा रहा है। अगला है दोस्तों नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन। अब ये क्या है? एक डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टम है। बेसिकली ऐसा एक डिजिटल डाटाबेस बना दिया जाएगा जिसमें पूरे इंडियन सिटीजन्स को एक यूनिक हेल्थ आईडी मिल जाएगा। जैसे सबके पास आधार कार्ड है ना, ऐसे एक हेल्थ आईडी मिल जाएगा। और इस डिजिटल इकोसिस्टम में, एक डिजिटल प्लेटफॉर्म में सारे हेल्थ रिकॉर्ड्स होगा with identifiers for doctors and health facilities. मतलब देखिए कहाँ कहाँ कौन कौन से डॉक्टर्स अवेलेबल है, क्या क्या हेल्थ फैसिलिटीज अवेलेबल है, हमारी राइट्स क्या क्या है, ये सारे आपको पता चल जाएगा हमारे हेल्थ रिकॉर्ड्स के साथ साथ। तो पूरा डिजिटाइज करने के एक प्लान है।
ये मिशन जो है ना दोस्तों, नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन, ये आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अंदर ही है, ये आप ध्यान दीजिएगा। Mission is expected to bring efficiency and transparency in health care services. देखिए आपको पता है ना आजकल क्या होता है, हम गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में जाते हैं, कहीं कहीं ऐसा प्रॉब्लम हो जाता है कि कई सारे हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं रहते, हमें ये पता नहीं रहता है कि कहाँ क्या अवेलेबल है। हो सकते हैं हमारे विलेज में जो हेल्थ सेंटर होगा उधर एक फैसिलिटी अवेलेबल नहीं होगा, उधर कोलेस्ट्रॉल चेक नहीं करता होगा, उधर बीपी चेक चेक नहीं करता होगा, या यूरिन टेस्ट करता नहीं होगा, और हो सकता है अगले विलेज में ऐसा फैसिलिटीज हो। तो ऐसा ही एक एफिशिएंट एंड ट्रांसपेरेंट प्लेटफॉर्म बनाने से एक अकाउंटेबिलिटी बन जाएगी, है कि नहीं। पूरे जो है एक ऑनलाइन सर्वर में सेव्ड होगा तो कोई भी चाहे तो कभी भी सर्च कर सकता है रिकॉर्ड्स क्या है। इसमें कुछ रिकॉर्ड्स जो ऐसे नहीं कि हमारे जो हेल्थ रिकॉर्ड है सारे के लिए अवेलेबल है, ऐसा तो नहीं होगा, थोड़ा सा प्राइवेसी भी होगा। इसके फीचर्स क्या क्या देखिए, इसमें सिक्स की बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, health ID, digi doctor, health facility registry, personal health records, e pharmacy, telemedicine, ये सारे इसके कंपोनेंट्स हैं, right. National health authority has been given the mandate. देखिए अब ये पूरा मिशन इंप्लीमेंट करने का जो मैंडेट दिया हुआ है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी को। Core building blocks of the mission is that the health ID, DigiDoctor, health facility registry shall be owned, operated and maintained by the government of India. ठीक है, जितने भी डाटा है ये पूरा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही ऑन करेगा। इसमें और एक चीज़ होगा दोस्तों, आपको पता है डाटा प्रोटेक्शन बिल वगैरह आ रहा है, तो ये जितने भी डाटा वही सेव होगा, ऐसा नहीं कि दूसरे कोई देश में सर्वर में सेव होगा, ऐसा भी नहीं होगा। Private stakeholders will have an equal opportunity to integrate and create their own products for the market. देखिए प्राइवेट के लिए एक अपॉर्चुनिटी दिया जाएगा अपने अपने प्रोडक्ट्स को मार्केट करने का। Core activities and verification however remain with the government. जो मेजर एक्टिविटीज है, ठीक है, मेजर एक्टिविटीज जो भी होगा अब ये गवर्नमेंट के पास होगा। इसका मतलब ये नहीं पूरी प्राइवेट स्टेक होल्डर्स को अलग कर रहे हैं, प्राइवेट स्टेक होल्डर्स को भी अपनी अपनी थोड़ी सी पावर दिया जाएगा अपने अपने डेटा या अपने अपने प्रोडक्ट्स को मार्केट करने के लिए, ये सारी बता रहा है। Under the mission every Indian will get a health ID card that will store all medical details of the person. ये मैंने आपको बता दिया ना, एक हेल्थ आईडी कार्ड मिल जाएगा जिसमें एक यूनिक हेल्थ आईडी होगा, जिसमें हमारा सारे इन्फॉर्मेशन होगा, जैसे कोई प्रिस्क्रिप्शन है, ट्रीटमेंट क्या क्या हुआ है, डायग्नोस्टिक रिपोर्ट्स क्या है, डिस्चार्ज समरी क्या है। आजकल जो पेपर में दिया मिलता है हमें, ये पेपरलेस हो जाएगा बेसिकली, सारे डिटेल्स एक क्लिक में हमें मिल जाएगा। Citizens will be able to give their doctors and health providers one-time access to this data during visits to the hospital for consultation. तो मतलब जितने भी सिटीजन है, पेशेंट्स है, डॉक्टर के पास जाएगा तो डॉक्टर्स, डॉक्टर्स देखना चाहिए ना, ये जितने भी हमारा डायग्नोस्टिक रिपोर्ट है, ट्रीटमेंट रिपोर्ट्स है, प्रिस्क्रिप्शन है, तो सिटीजन्स अपने हेल्थ आईडी देके डॉक्टर को एक्सेस दे सकता है ये देखने के लिए, एक वन टाइम एक्सेस, एक बार डॉक्टर को दिखा सकता है, हमेशा नहीं, कोई भी चाहे देख नहीं सकता, जिसको आप दिखाना चाहते हो उसको दिखा सकते हो। नीड फॉर दिस मिशन क्या है? Mission aims to liberate citizen from the challenges of finding the right doctor, seeking appointment, payment of consultation fee, etcetera etcetera. ये तो मैंने आपको बता दिया।
देखिए अभी का जो हमारा हेल्थ सिस्टम है वैसे थोड़ा बहुत सही भी है पर कई सारे ड्रॉबैक्स भी है। तो इस तरह एक सिस्टम आने से ट्रांसपेरेंसी आ जाएगी, अकाउंटेबिलिटी आ जाएगा। कोई हमें ये नहीं बोल सकता कि ये फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, आपको इधर जाना पड़ेगा उधर जाना पड़ेगा, हो सकता है मेरी जो रिपोर्ट्स है वो कहीं गायब हो गया। तो ये सब स्टोर्ड है। एक डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाने का मतलब है ऑनलाइन सब कुछ स्टोर्ड है, ये कभी भी हमसे मिस भी नहीं होगा एंड जितने भी चैलेंजेस आजकल जो हेल्थ सेक्टर में ये सारा सोल्व भी होगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो यह है नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन। तो इसे ये वीडियो मैं इधर फिनिश कर रहा हूँ दोस्तों। अगले वीडियो में और छह स्कीम्स के बारे में डिस्कस करेंगे, इसलिए मैं पूरा एक साथ नहीं कर रहा हूँ क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। लेक्चर की पीडीएफ में पूरा खत्म होने के बाद टेलीग्राम चैनल में अवेलेबल करा दूंगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.